गुड मॉर्निंग फ्रेंड, आज है 1 अप्रैल और 1 अप्रैल से जितने भी मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बने मैं आप लोग के लिए लाया हूँ। दोस्तों मैं आज डेली आप लोग के लिए 20 क्वेश्चन लेके आता था, लेकिन आज मैं मात्र 10 क्वेश्चन ही लेके आया हूँ। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे कमेंट करके किया था कि दो, आ, सर जो डिटेल्स आप थोड़ा ज़्यादा बताइएगा डिटेल्स। तो, तो दो, दोस्तों जब हम 20 क्वेश्चन लेके आएंगे तो उसमें डिटेल्स बताएंगे तो आपका टाइम बहुत ही ज़्यादा लगेगा, और अगर आप लोग बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा तो आप, आप लोग टाइम स्पेंड करना चाहते हैं तो हम भी इस क्वेश्चन का भी डिटेल देंगे। लेकिन आज जो मैं लेके आया हूँ 10 क्वेश्चन, आप लोग से पूछना चाहता हूँ कि आप डेली जो है 20 क्वेश्चन करंट अफेयर्स के पढ़ना चाहते हैं या फिर 10, 12 या 15 का जो है, मुश्किल से हाईएस्ट में 15 कर सकता हूँ, तो 15 का जो है डिटेल्स के साथ क्वेश्चन पढ़ना है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो चलते हैं आज का जो 10 क्वेश्चन लेकर आए हैं आप लोग के लिए, तो उसमें आज पहला क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन ये रहा कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रज्ञाम ऐप लॉन्च किया है। तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रज्ञाम ऐप लॉन्च किया है, तो वो लॉन्च किया है झारखंड राज्य ने। चलते हैं next question, question number 2 कि हाल ही में किस आईआईटी ने क्वारंटाइन नाम के एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। तो हाल ही में किस आईआईटी कंपनी ने जो है क्वारंटाइन नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, तो वो लॉन्च किया है आईआईटी बॉम्बे। चलते हैं next question, question number 3 कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मोबाइल हैंड वॉश सुविधा शुरू की है। तो हाल ही में जो मोबाइल हैंड वॉश की सुविधा शुरू किया गया किया गया है तो वह किस राज्य सरकार ने शुरू किया है, तो वो शुरू किया है आंध्र प्रदेश। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 कि हाल ही में किस संस्थान ने आपातकालीन निकासी बैंक बैग विकसित करने की शुरुआत की है। तो हाल ही में किस संस्थान ने आपातकालीन निकासी बैग विकसित करने की शुरुआत की है, तो वो शुरुआत की है डीआरडीओ ने। चलते हैं next next question, question number 5 कि हाल ही में किस राज्य ने ऑनलाइन सेवा वितरण मी बड़ी ऐप लॉन्च की है। मी बड़ी ऐप लॉन्च करने वाली कौन से राज्य ने लॉन्च किया है, तो वह लॉन्च किया है अरुणाचल प्रदेश। चलते हैं आज का next question, question number 6। Question number 6 ये रहा कि कौन सा देश आधिकारिक रूप से नाटो सैन्य संगठन का तीसवां सदस्य बन गया है? तो कौन सा देश आधिकारिक रूप से नाटो सैन्य गठन का, गठबंधन का तीसवां सदस्य बन गया है? तो वो बन गया है आपको नॉर्थ मैसेडोनिया बन गया है। चलते हैं next question, question number seven कि आरबीआई के किस डिप्टी गवर्नर को एक वर्ष के लिए फिर से नियुक्त किया गया है? तो आरबीआई के किस डिप्टी गवर्नर को एक वर्ष के लिए फिर से नियुक्त किया गया है? तो वो नियुक्त किया गया है आपको बीपी कानूनगो को फिर से डिप्टी गवर्नर एक साल और के लिए नियुक्त कर दिया गया है। चलते हैं next question, question number eight कि हाल अजय मेहता किस राज्य के मुख्य सचिव है जिनके तीन दिन के कार्यकाल विस्तार केंद्र सरकार ने मंजूरी दी है? तो अजय मेहता किस राज्य के मुख्य सचिव है जिनके तीन तीन कार्यकाल विस्तार की केंद्र सरकार की मंजूरी दी है? तो वो है किस राज्य के, तो देखना है वो है महाराष्ट्र राज्य के अजय मेहता। चलते हैं next question, question number nine की पुस्तक द डेथ ऑफ जीसस का विमोचन किया गया है, इसके लेखक कौन है? कुल मिलाकर द डेथ ऑफ जीसस का लेखक कौन है? पुस्तक है द डेथ ऑफ जीसस, उस पुस्तक के लेखक का क्या नाम है? तो उस पुस्तक का लेखक का नाम है जी एम कोएट्जी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस कि क्रिस्ट critics Joyce choice films award 2020 में हिंदी भाषा के लिए बेस्ट अभिनेता का अवार्ड किसे दिया गया है? तो क्रिटिक्स चॉइस फिल्म अवार्ड 2020 में हिंदी भाषा के लिए बेस्ट अभिनेता का अवार्ड किसे दिया गया है? तो वो दिया गया है आपको रणबीर कपूर को। दोस्तों आप लोग सोचते हो कि आखिर यह अभी जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है और इसमें आप ये अवार्ड कैसे दिया जाता है, तो दोस्तों यह अवार्ड पहली बार ऐसा हुआ है कि इसे ऑनलाइन दिया गया है। ऑनलाइन सभी को उसका अपना अवार्ड अपने पते पर भेज दिया गया है। आई होप कि यह वीडियो आपको अच्छा लगे। दोस्तों अच्छा लगे तो यह वीडियो लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जितना भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप है उसमें शेयर करने की कोशिश करें। दोस्तों मैं मात्र टेन ही क्वेश्चन लाया था और आप लोग को जैसे ऊपर बता दिया था कि बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर बीस क्वेश्चन तो आप लाते हैं लेकिन उसका पूरा डिटेल आप पढ़ाया कीजिए। तो जब मैं पूरा डिटेल आप लोग को पढ़ाया पढ़ाने लगूँ तो आपका ज़्यादा टाइम बहुत लगेगा। तो आप जैसा सोचे विचार करें मैं ऐसा करूँगा। तो अगर आप बीस का डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो बीस का मैं पढ़ा सकता हूँ, अगर पंद्रह का कहे तो पंद्रह का, या जैसा कि आपके टाइम के अनुसार है। अगर बीस का कीजिएगा तो टाइम ज़्यादा लगता है, आप टाइम स्पेंड करना चाहते हैं तो मैं बीस का भी डिटेल पढ़ाऊँगा। अगर दस का तो दस का और पंद्रह का पंद्रह। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आप कैसा पढ़ना चाहते हैं।